मैं aishwarya saxena fame world educational hub YouTube channel पे आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज Python programming in hindi की सीरीज में आपका एक बार फिर से स्वागत है और हम डिस्कस करेंगे language translators में डिफरेंस। पिछले वीडियो में मैंने already types of language translators discuss किया था कि कौन-कौन से तरीके के ट्रांसलेटर्स होते हैं और उनकी क्या वर्किंग होती है। फिर मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया था कि compiler और interpreter में क्या डिफरेंस है। बेसिक डिफरेंस मैं डिस्कस कर चुकी हूँ, लेकिन मैंने आपसे पूछा था कि इन दोनों में से कौन सा बेटर है और मैंने कहा था कि मैं आपसे डिस्कस करूंगी कंपैरेटिव स्टडी compiler और interpreter की। सो, आज का वीडियो इसी पर कंसर्न है कि हम डिस्कस करेंगे कंपैरेटिव स्टडी compiler और interpreter की। I hope आपने प्रीवियस वीडियोस देख लिए होंगे, नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पर और आई बटन पर शेयर कर रही हूँ। तो मैंने बात करी थी compiler और interpreter के डिफरेंस की और बेसिक डिफरेंस जो था वो मैं आपसे ऑलरेडी बात कर चुकी थी कि हमारे पास compiler और interpreter होता है, जिसमें कि दोनों में मेजर डिफरेंस होता है कि compiler पूरे प्रोग्राम को एक बार में ट्रांसलेट करता है, जहां पर जब हम interpreter की बात करते हैं तो वो लाइन बाय लाइन एग्जीक्यूशन करता है। पर इस चीज को डिस्कस करने के लिए मैं ये वीडियो नहीं बना रही हूँ, ये चीज मैं पिछले वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ। आज हम कंपेरेटिव स्टडी करेंगे compiler और interpreter की कि कौन-कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, किसकी वजह से compiler और interpreter डिफरेंट है और दोनों में कौन सा बेटर है। ऑल्दो मैं आपको बता चुकी हूँ कि ओवरऑल compiler बेटर कहलाता है interpreter से, बट ऐसा क्यों है वो हम आज के इस वीडियो में देखेंगे। So stay tuned till the end, skip मत करिएगा वीडियो को, काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है ये बिगनर्स के लिए खास तौर से। और अगर आप ऑलरेडी पाइथन जानते हैं, लैंग्वेज के बारे में जानते हैं, फिर भी इस वीडियो को स्किप मत करिएगा क्योंकि कुछ नया है जो आप जानेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक की, जो कि मोड ऑफ एग्जीक्यूशन है। मोड ऑफ एग्जीक्यूशन की बात करें तो compiler पूरे प्रोग्राम को एक साथ कन्वर्ट करता है, it converts the entire program into machine code before execution, जबकि interpreter ट्रांसलेट करता है और एग्जीक्यूट करता है प्रोग्राम को line by line without creating intermediate machine code. अगर नंबर दो बात करते हैं तो एग्जीक्यूशन स्पीड की है। So compiler is having generally faster speed, generally faster as the program is already compiled. तो compiler की स्पीड जो होती है वो फास्टर होती है कंपैरिजन में interpreter से। वहां पर जब बात करें interpreter की तो it is slower as compare to compiler. So interpreter has slower speed in comparison because it translates and executes code line by line. अगर हम बात करते हैं थर्ड कैरेक्टरिस्टिक की, जो कि है मेमोरी यूजेज। सो compiler की बात करें तो it usually requires more memory since the entire program is loaded into the memory. यहाँ पर क्या होता है, पूरा का पूरा प्रोग्राम जो होता है वो मेमोरी में लोड हो जाता है, जिसकी वजह से compiler को ज्यादा मेमोरी की जरूरत होती है। वहीं पर अगर हम interpreter की बात करें तो ये टिपिकली कंज्यूम करता है less amount of memory as compare to compiler. Interpreter ज्यादा मेमोरी कंज्यूम कर रहा है और compiler कम मेमोरी कंज्यूम कर रहा है। अगर पिछली लाइक कैरेक्टरिस्टिक की बात करें जो कि एग्जीक्यूशन स्पीड है, तो compiler की एग्जीक्यूशन की स्पीड फास्टर होती है, interpreter की स्लो होती है। लेकिन मेमोरी की बात करें तो compiler ज्यादा मेमोरी ले रहा है जबकि interpreter कम मेमोरी ले रहा है। फोर्थ कैरेक्टरिस्टिक है error detection. All syntax error are checked at once. तो compiler जो कि पूरे प्रोग्राम को एक बार में कंपाइल कर रहा होता है, जिसकी वजह से इसमें सभी एरर्स एक बार में चेक हो जाते हैं before execution, like execution start होने से पहले। जहां पर interpreter की बात करें तो इसमें syntax error are detected at a time as each line executed. जैसे जैसे एक एक लाइन एग्जीक्यूट होती जाती है इसके सिंटैक्स एरर जो हैं वो डिटेक्ट होते जाते हैं। इस बारे में मैंने आपसे इंट्रोडक्टरी वीडियो में, स्टार्टिंग के वीडियो में भी बात की थी जब मैंने पाइथन के इंट्रोडक्शन को डिस्कस किया था। कोई भी वीडियो आप स्किप मत करिएगा, पाँच दस मिनट के वीडियोस हैं, अगर आप इसे प्रॉपरली वॉच करते हैं बिना स्किप किए प्रॉपर नोट्स फॉर्म करके, एक तीन सौ पन्ने का रजिस्टर खरीद लीजिए और उस पर स्टार्टिंग से एक एक वीडियो को फॉलो करते चलिए। रेगुलरली मैं आपको यहाँ पर इन वीडियोस के थ्रू भी असाइनमेंट्स दूंगी, काफी ज्यादा अच्छे से आपको क्वेश्चंस दूंगी, तो आप उन सबको एक्सेस करिएगा, उसको सॉल्व करिएगा और हम उसको बताएंगे आप किस तरीके से सबमिट भी कर सकते हैं। मुझसे अगर आप क्वेरीज हैं तो आप उसे भी सॉर्ट आउट कर सकते हैं। सारे रिसोर्सेज, सारी बातें आगे आने वाले वीडियोस में हम डिस्कस करेंगे, तो आप चैनल पर बने रहिए और सब्सक्राइब करके रखिए। नेक्स्ट आता है हमारा पॉइंट पोर्टेबिलिटी। अब बात आती है compiler और interpreter में, तो compiler का कोड जो होता है वो डायरेक्टली पोर्टेबल नहीं होता। अगर हम पोर्टेबिलिटी की बात करें तो इसका आखिर मतलब क्या है? पोर्टेबिलिटी का मतलब सिर्फ इतना है कि जैसे हमारा लैपटॉप पोर्टेबल होता है, पहले पोर्टेबल टीवी होते थे कि एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकें, भाई लैपटॉप हमारा पोर्टेबल है, हम एक जगह से दूसरी जगह लैपटॉप को ले जा सकते हैं। उसी तरीके से क्या compiler के कोड को हम एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं? भाई आपने बनाया विंडोज टेन पर अपना प्रोग्राम और आपके फ्रेंड ने असाइनमेंट नहीं किया था, तो आपने कहा कि चलो मैं तुम्हें पेन ड्राइव में असाइनमेंट दे देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल। तो आपने सी प्रोग्राम था जो कि सी का प्रोग्राम था, compiler के थ्रू एग्जीक्यूट होता है, C, C plus plus compiler based languages हैं। अभी क्या है कि सी का प्रोग्राम जो था वो आपने अपने फ्रेंड को पेन ड्राइव में दिया और उसका जो था विंडोज इलेवन था, या हो सकता है उसका लिनक्स हो या उसका मैक ओएस हो, तो आपका प्रोग्राम उसके सिस्टम पर नहीं चलेगा। अब यहाँ पर आ गई प्रॉब्लम। तो compiler जो है वो लाइक not be directly portable कह सकते हैं। The compiled code may not be directly portable to different platforms, often requiring recompilation. इसको दोबारा से कंपाइल करना पड़ता है सिस्टम के रिक्वायरमेंट के हिसाब से। जहां पर हम interpreter की बात करते हैं, so the source code is portable as the interpreter can be installed on different platforms. तो इसमें interpreter डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे हम इंस्टॉल कर देते हैं, उसके बाद हमको वापस से इसको कंपाइलेशन वगैरह करने की जरूरत नहीं पड़ती है, interpreter में डायरेक्टली हमारा कोड रन कर जाता है। फिर सिक्स्थ पॉइंट आता है, कैरेक्टरिस्टिक जो है वो डीबगिंग है। सो compiler की बात करें तो debugging can be more challenging as you may need to recompile the code after making changes. Changes करने के बाद हमें वापस से कंपाइलेशन करना पड़ता है, तो यहाँ पर डीबगिंग में जो है ज्यादा टाइम लगता है और चैलेंजिंग होती है। जहाँ पर हम interpreter की बात करते हैं तो it is easier to debug since you can identify and fix issues as you go without recompilation. तो रिकम्पाइलेशन करे बिना ही हम इसके इश्यूज को सॉर्ट आउट कर सकते हैं interpreter के केस में। नेक्स्ट हमारा आता है कंपाइलेशन प्रोसेस। तो अगर हम कंपाइलेशन प्रोसेस की बात करें तो आप देख सकते हैं seven point seven step process है और interpreter में थ्री स्टेप प्रोसेस है। तो compiler की बात करते हैं तो स्कैनिंग फर्स्ट है जो कि लेक्सिकल एनालिसिस होती है, फिर सेकंड स्टेप आपका पार्सिंग है, सिंटेक्स एनालिसिस, थर्ड है सेमेंटिक एनालिसिस, फोर्थ है इंटरमीडिएट कोड जनरेशन, फिफ्थ है ऑप्टिमाइजेशन, सिक्स्थ है कोड जनरेशन और सेवेंथ है लिंकिंग। अगर जरूरत पड़े प्रोग्राम के हिसाब से then linking and all takes place. फिर अगर interpreter की बात करते हैं तो लेक्सिकल एनालिसिस, पार्सिंग जो कि सिंटेक्स एरर या सिंटेक्स एनालिसिस के लिए होता है, और इंटरप्रिटेशन, सिर्फ तीन स्टेप्स होते हैं अगर हम बात करते हैं कंपाइलेशन प्रोसेस की। Then the next category which like comes into the picture, जो हमारे नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक है वो है एग्जाम्पल और पॉपुलर लैंग्वेज। तो सिंपली ये कोई कैरेक्टरिस्टिक नहीं है, एग्जाम्पल की बात करते हैं तो भाई सी, सी प्लस प्लस और जावा सब में compiler की जरूरत होती है। अगर हम बात करते हैं जावा की तो जावा में जेवीएम होता है जो कि जावा वर्चुअल मशीन होता है और उसके अंदर आपके पास जिट compiler होता है। तो जिट होता है जस्ट इन टाइम compiler, वो एक compiler है जो कि हमारे जेवीएम के अंदर होता है। तो जावा पहले कंपाइलेशन करता है, उसमें दो compiler होते हैं, जावा सी भी होता है और जिट भी होता है। तो अब उसमें दो दो compiler हैं, दो बार कंपाइलेशन होता है, फिर लास्ट में जावा interpreter का इस्तेमाल किया जाता है। इस वजह से कंपाइल्ड लैंग्वेज की कैटेगरी में ही रखा जाता है जावा को। तो सी, सी प्लस प्लस, जावा जैसी लैंग्वेजेस जो कि कंपाइल्ड लैंग्वेज की कैटेगरी में आती हैं और compiler का यूज करती हैं। फॉरट्रैन भी कंपाइल्ड लैंग्वेज है, जहां पर पाइथन, रूबी, जावास्क्रिप्ट, पीएचपी जो है वो इंटरप्रेटेड लैंग्वेजेस कहलाती हैं। अगर हम पॉपुलर लैंग्वेजेस की बात करें तो C, C plus plus, Java and Rust are examples of compiled languages. तो ये भी एग्जाम्पल हैं कंपाइल्ड के, और पाइथन, रूबी, जावास्क्रिप्ट, पीएचपी जो है वो इंटरप्रेटेड के एग्जाम्पल हैं। सो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगी कि पाइथन क्या है, व्हाट इज पाइथन, और इसमें हम काफी डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। बहुत सारे अच्छे कैरेक्टरिस्टिक्स, एग्जाम्पल्स के साथ मैं लेकर आने वाली हूँ नेक्स्ट वीडियो। सो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को जरूर से प्रेस करिएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन बेल प्रेस करने के बाद ही आपको मेरे चैनल के लेटेस्ट अपलोड्स की नोटिफिकेशन मिलती है। आपकी डिमांड पर, आपके रिक्वेस्ट पर मैं ये python programming की सीरीज हिंदी में लेकर आई हूँ, तो इसे सपोर्ट जरूर से करिए। ऑलरेडी मेरे चैनल पर इंग्लिश में python programming की 99 प्लस वीडियोस की सीरीज अपलोडेड है, तो आप उसको भी देख सकते हैं अगर आप इंग्लिश में चाहते हैं तो। और यहाँ पर काफी कुछ नया भी डिस्कस होगा क्योंकि वो सीरीज पहले बनी है, तो इसमें काफी कुछ नया मैंने एड ऑन किया है नए लेटेस्ट वर्जन के अकॉर्डिंग। सो सीरीज को फॉलो जरूर करिए if you love Python. See you in the next video. Till then take care, keep coding, keep learning.